नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आलोक्स, स्वागत है आप सभी का, आप सभी के अपने ही यूटूब चैनल आलोक्स ब्लोक पर दोस्तों ये मेरे कोलियस के प्लांट्स हैं और यहाँ पर बीच में ये पोर्षन जो थोड़ा खाली-खाली सा लग रहा है अभी कुछी समय पहले ये भरा-भरा था उपर से एक गमला तेज हवा के कारण नीचे गिरा और वो डारेक्ट वहीं पे गिरा जेट प्लांट का गमला और पूरा का पूरा मेरे कोलियस तूट कर बिखर गया खैर उसको मैंने सच ठीक से वो करके पिंचिंग वगयरा कर दी है में भी हो सकता है जल्दी वो भी घना हो जाए खैर आज की इस वीडियो के अंदर मैं अपना प्लांट सॉपिंग का वीडियो जो है आप लोगों के साथ सेयर करने बाला हूँ मैंने आज गार्डेन में काफी सारा काम किया है इस पोसन को पूरा रियरेंज कर दिया है और यहाँ पर रखे हुए हैं मेरे बो प्लांट्स जिने कल की नर्सरी सॉपिंग में मैं ले किया आया हूँ इस बार मुझे जो पोधे मिले हैं बड़े ही यूनिक हैं बड़े ही प्यारे प्यारे हैं और कुछ मेरी जो रिक्वाइर्मेंट्स थी उस रिक्वाइर्मेंट के हिसाफ से ही मैंने जो है वो सेलेक्ट किये हैं तो मेरी nursery shopping का जो सबसे पहला पौधा है, यह है आपका एक यह variegated पौधा, मुझे तो यह peperomia की variety लग रही है, आप लोग comment section में बताइएगा कि क्या है यह, और इस बार मुझे काफी सारे पौधे ऐसे ही मिले थे, मैंने search करके काफी सारे पौधों का नाम जो है वो निकाल लेकिन जो है, इसका मुझे नाम नहीं पता चल रहा है, मुझे तो यह peperomia की variety लग रही है, अप लोग comment section में जाकर बताइएगा कि यह है, क्या मुझे थोड़ा अच्छा लगा यह देखने में, सकुलेंट से पत्ते लग रहे हैं, लेकिन सकुलेंट जितने ठिक नहीं है, खेर, यह 40 रुपय का मुझे मिला है, लगभग जो है 6-7 इंच का पौधा है, पौधे छोटे हैं थोड़े, जितने भी पौधे हैं, इसके बाद यह sweet potato wine है, या फिर singonium है, उसने तो मुझे money plant की variety बता कर दिया है, लेकिन मुझे यह money plant नहीं लग रहा है, इस टेम तो money plant ज 30 रुपीज का मिला है, सिंगल स्टेम का पौधा है, बिल्कुल छोटा सा, इसके बाद अगला पौधा जो है, लगाता जाओं, वोना भी सब भी खेर दोंगा, अगला पौधा जो है, यह है sweet potato wine की variegated variety, इसे मैंने hanging में लगाने के लिए लिया है, यह भी बिल्कुल छोटा स ही है, और छोटे से grow back के अंदर लगा हुआ है, यह भी मुझे 30 रुपीज का मिला है, अगला पौधा यह तो no doubt सिंगोनियम ही है, सिंगोनियम की यह variety मेरे पास नहीं थी, इस वज़ा से मैंने ले ली है, और अभी छोटा है, तो में भी हो सकता है, मेरे पास हो भी, बहुत confused था, अगला पौधा, यह थोड़ा costly पौधा है, यह है आपकी जो है, फैलर रंडॉन की variety है, फैलर रंडॉन के बहुत सारे इसकी family काफी बड़ी है, इसमें बहुत सारे पौधे आते हैं, यह black leaf है, इसका जो बड़ा पौधा था वो 500 का दे रहा था वो, यह जो है 120 का मिल मिला है, मैंने इसरी का address भी share कर दूँगा आप लोगों को, तो इसके बड़े पौधे को 500 में दे रहा था, तो मैंने यह छोटा वाला लिया है, यह मुझे मिला है 120 का, इसके बाद मैंने तीन पौधे यह मेर्च के लिए है, यह यह है, उसके बाद एक यह नॉर्मल वाला ह यह पौधा थोड़ा जो है अनहल्री सा लगा, लेकिन लगाएंगे पौट में तो फिर थोड़ा सीख हो जाएगा, पौट में लगाने के लिए मैंने लिया है, तीनों ही, तो यह तीनों मुझे 20 रुपीज इच मिले हैं, 20 रुपए के एक पौधे, अगला पौधा जो है, यह है आपका एरंथमम, एरंथमम की एक वराइटी है यह, लेकिन यह मिनियेचर वराइटी है, बहुत ज़्यादा बड़े इसके पौधे नहीं होंगे, एरंथमम जो ब्लैक लीफ वाला होता है, मुझे एक बार जो मेरी हमारे हां की कुचेरा नस्री है, बहाँ पर दिखा बहुत ही प्यारे पत्ते, जैसे लग रहा है कि किसी ने कलर्स में के साथ खेला हो इसके उपर, तो यह 40 रुपे का मुझे मिला, उसके बाद अगला पौधा, यह मैंने सायद आपको दिखाया था, और दिखाने के बाद फिर उठा के रख दिया, यह सिंगोनियम है, सिंगो बड़े ग्रो बैग में लगा हुआ है, और काफी बुसी भी है यह, इसके बाद मैंने यह दो पौधे, यह मैंने गवर्मेंट नरसरी से लिया था, मैंने उस नरसरी से नहीं लिया था, मुझे औरेंज कलर इसका काफी प्यारा लगा देखने में, इस बोगन वेदिया का, यह मुझे 20 रुपय का मिला था, हमारे गवर्मेंट नरसरी के अंदर, और उसमें से मैंने एक वाइट का, जो है बहुत पड़ा, उसको पता नहीं क्या लोग बोल रहे थे, वाइट के उपर हलका हलका पिंक था साइड में, मतलब जो फ्लावर्स थे, वो वाइट थे, और किनारे उसमें पिंक था, तो मैंने उसको स्कूल में लगाने के लिए लिया है, जब वो तयार हो जाएगा, तो उसकी कटिंग लाकर लगा दूगा, उसके बाद मैंने यह भाइट उसी नरसरी से लिया है, यह मुझे 30 रुपीज का मिला है, उस वाली नरसरी में, यह तो गिलाडिया का, गिलाडिया मेरे पास यह वाला मैं बहुत दिन से डूण रहा था, मुझे यलो बहुत अच्छा लगता है, और रेड नहीं खिला था उनके यहाँ, मुझे रेड दिखा भी नहीं सायत, इसमें रेड भी आता है, दोनों बड़े ही प्यारे लगते हैं, और यह एक ऐसा पौधा है कि एक बार आपके गार्डेन के अंदर आ गया, तो फिर जल्दी से जाता नहीं है, तो इसके सीड में, यह वाला फ्लावर जो है, मैं सीड बनने के लिए छोड़ूँगा, और फिर उसके बाद इस से काफी सारे सीड जो है, वो लगाऊंगा भी, यह यह मैंने दो मेरे, काफी मेरी मतलब मेरी चॉइस के हिसाब किस से पौधे यह थे, मतलब अगर देखा जाए, तो यह वाला फैलर और यह दो, मुझे बहुत जादा जैसे, मैंने इन फैक्ट ऑनलाइन सेर्च करके इसको बो रखा हुआ था, लेकिन मुझे दागा जंबल ग और यह दोनों 60-60 रूपीच के इच हैं, तो 60 रुपय का मिला, मुझे भी डिलिवरी चार्ज़े वगएरा जोड़के मिझे उतना ही पड़ जाता, तो इस वाचा से मैंने अपने हाँ नजदी की नसरी से ही लेना बेटर समझा, और लाश्ट में सबसे एक पौधा जो हैं, तो फिर क्या कहना, छोटे से ग्रो बैग में लगा है, बीस रुपय का पौधा है, ओवराल जो मेरी स्वापिंग थी, वो 500 के आसपास नियर अबाउट थी, और 500 में मुझे इतने सारे पौधे मिल गए, मैं गया था दूसरे किसी के साथ, उनको खरिदवाने, और मैं लेके आया, और मैंने पेमेंट भी उन्हीं से करनी को बोल दिया था, क्योंकि मैंने पेमेंट के लिए कुछ मेरे पास option ही नहीं था, मतलब मैं अपना wallet भूल गया था, और mobile से मेरा work नहीं हो पा रहा था, मतलब पेमेंट नहीं हो पा रही थी, खर, तो यह 500 के आसपास की सा मिलते हैं आप लोगों से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए अपना और अपनों का ज्यान रखिएगा, बाबाई एंट टेक केर